हेलो भाया वेलकम बैक टू फ्री सार्किट लेब भाया इस मेशीन के अंदर एक प्रोब्लेम था उसको मैंने एक ट्रीक यूज करके सलूशन किया उसको मैं दिखाने वाला हूँ यहाप देखिए जो ग्राउंड पीन है वो इस वाले पीन है उसके बगल वाले पीन में बैट बोल्ट का रेगुलेटर था जो कि यह फाइब बोल्ट देता था यह वाला लेकिन यह खराब हो चुका है और यह खराब होने के करण यह डेड़ हुआ और मेरे पास आया है यह तो मैंने इसको एक ट्रीक यूज करके सलूशन किया क्योंकि एक्जाक्ट वह वाला आईसी मे लिकल के दिखाया तो यह त्रीक आपका लाइफ में कभी भी काम आ सकती है जहाप और आपको राइट वोल्टेज की रेगुलेटर आपके पास नहीं है स्टॉक में तो आप वह बना सकते हैं दूसरा रेगुलेटर यूज करते हैं देखिए कैसे मैंने ग्राउंड पिन को डायरेक्ली ग्राउंड में ना जोड के तिन डायोड से जुड़ा ऐसा की यूँ थोड़ी देर में बताऊंगा सबसे राइट सैड में जो कनेक्शन है यह वाला इसमें बैटरी का वोल्टेज आता है और जो यह वाला हीट सिंक पिन है इसमें आउटपूट वोल्टेज न बिल रहा है और इसी वोल्टेज को यह 0 वोल्ट मान के यह आउटपूट दे रहा है इसलिए जो 3.3 वोल्ट का रेगुलेटर यह आभी 4.6 वोल्ट देने लगा अब इसको मैं 5 वोल्ट भी करके दिखांगा वीडियो के एंड तक तो इस तरह से आप लोग कोई भी रेगु वाला नहीं है मेरा वाला 3.3 वोल्ट का रेगुलेटर है तो उस मैं जो यह वाल पीन है यह इंपूट बैट्री से इंपूट्व Northeast आती है और यह आउटपूट टीन is gonna से भी जुड़ा है तो इससे आउटपूट व令 बना दिया तो यही बेभु यह पर 7805 जो 8805 IC होता है वो क्यों नहीं लगाया यह क्योंकि यह बहुत ज्यादा common IC है जो कि हर किसी के पास मिल जाता है क्योंकि एंप्लिफार के अंदर होता है और यह देड़ प्याद तक सपोर्ट भी करता है तो मैंने यह पर 8805 क्यों नहीं लगाया भाया देखिए यह पर unstable हो जाएगी और यह काम नहीं करेगी इसलिए मैंने 1117 के साथ गया मेरे पास AMS 1117 3.3 वोल्ट का था आपके पास अगर 1.8 वोल्ट का है 1.5 वोल्ट का है 2.5 कोई भी चला सकते है यह फिर आप लोग LM317 जो adjustable version होता है वो भी काफी common है काफी स्टोर में नजदिक मिल जाता है तो यह भी यूज़ कर सकते है यह 1.25 वोल्ट की रेगुलेटर है लेकिन इसको भी adjustable बना के काम चलाया जाता है दूसरा वोल्टेज बनाने के लिए लेकिन मैंने यहापर क्या किया बेसिकेली जो company भी ऐसा recommend करता है करने को आगर कभी adjustable करने की जरुरत पड़े वाले यह तो adjustable रेगुलेटर है यहापर देखिए दो रेजिस्टर लगा दिया जो कि इसका ग्राउंड पीन को थोड़ा सा वोल्टेज में बूस्ट देता है यह डायरेक्ली ग्राउंड नहीं ह होता है इसको थोड़ा सा वोल्टेज में हाई करकर राखता है इन दोनों वोल्टेज रेजिस्टर का जो डिवाइड किया हुवा वोल्टेज उसमें रखता है तब ही जाके यहाप पर आउटपूट बन जाती है इसी तरीके से LM317 भी काम करता है जो मैंने थोड़ी देर प इस तरीके से दो रेजिस्टर लागा कि तो इससे तो बैरियेबल बन जाता है अगर हम रेजिस्टर दो पीछ ना लगा के अगर कोई डायोड बगरा यहापर लगा देते हैं न इस रेजिस्टर की भी ज़ोड़त नहीं है जो इसको हम ग्राउंड में करते है उसको डिरेट में connected रहेगा तो इस तरह किसे एक डायोड लगाएंगे तो 0.6 वल्ट हाई होगा voltage अगर दो डायोड लगाएंगे तो 1.2 वलट तीन डायोड लगाएंगे तो 1.7 वोल्ट इस तरह की जो है voltage आपको हाई देखने को मिलेगा तो इस तरह के से आप लोग काम चलाने के लिए वोल्टेज को चेंज कर सकते हैं और भाया अभी हम लोग बात करेंगे हमारा स्पांसर के बारे में इस वीडियो स्पांसर बाए उल्टेम डिजाइनर एंड अक्टोपार्ट उल्टेम डिजाइनर एक एडवांस लेवल की PCV जरूरी होता है और उक्टोपार्ट है इन साथ गूगल फॉर एलेक्टोनेक्स आप लोग यहाप और गूगल के तरह सारे पार्ट को सार्च कर सकते हैं यहाप और आपको हार एक तरह तरह के पार्ट उसका डिस्टिवीटर उसका स्पेसिफिकेशन सब कुछ मिल जाएगा तो यह साइट आप जरूर चेक कीजिए काफी काम की साइट है इस सब्सक्राइब का और अक्टोपार्ट का लिंक्स बगर अट सब्सक्राइब तो में एक त्रिक आपको दिखाया देखिए यहाप पर मैंने एक रेड एलेडी लगा दिया रेड एलेडी का नेगेटिव जो लिकुल करीब है तो इससे क्या होगा यह मेशीन को पता ही नहीं चलेगा आपने दूसरा इसी लगा के ट्रीक यूज करके इसको सल्यूशन किया तो यह पर तीन डियोड की कोई ज़रूरत नहीं है आप एक रेड एलेड लगाएंगे तो 1.6 वोल्ट बढ़ेगा यह मैंने क्यों यूज किया याब और क्योंकि इसका जो ड्रॉप आउट है वो लो है लो ड्रॉप आउट वोल्टेज जो अठतोच जिरो पांच देखा उसमें ड्रॉप आउट वोल्ट था पांच वोल्ट का रेगुलेटर मिनिमम सात वोल्ट मागता है तो उसके लिए ड मिली एंपियर है तो यह वोल्टेज और कम होती है तो इस तरह के से क्या होता है यह बहुत ज्यादा सूटेबल रहता है जब आपका इन्पूट वोल्टेज का हेडरूम आउटपूट से बहुत कम है मतलब यहाप पर जो सिच्वेशन हुआ था इन्पूट वोल्ट आ रहा कमेंट से बताए अगर आपको यह वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए फ्रेंट्स के साथ थैंक्यू फोर वाचिंग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में अगर ऐसा ही इंटरेस्टिंग नोलेज आपको पाणा है हमारे चैनल के साथ जुड़े र क्याना